तो सुबह जल्दी उठने के लिए हमें बार-बार प्रयत्न करना होगा। यदि हम हार मान जाएंगे तो फिर हम सुबह जल्दी नहीं उठ पाएंगे, तो इसलिए हमें बार-बार प्रयत्न करना होगा। आप लोगों को जय श्री राम, जय राम, जय जय राम। तो सबसे पहले सुबह उठकर धरती मैया को प्रणाम करते हैं, उसके बाद अधिक से अधिक जल ग्रहण करते हैं। फिर उसके बाद वस्त्र धारण करते हैं। वस्त्र धारण करके सब सामान इकट्ठा करके सरयू माता जी के तट की ओर निकल जाते हैं। यह बाइक की यात्रा लगभग लगभग एक घंटा से अधिक चलती है। एक घंटा यात्रा करने के बाद सरयू माता जी के तट पर पहुंच आते हैं। तो आज कुछ जल का स्तर कम हुआ है। फिर उसके बाद भगवान जी को प्रणाम करते हैं। भगवान जी को प्रणाम करके स्नान के लिए सरयू माता जी में प्रवेश कर जाते हैं। फिर उसके बाद माता जी को प्रणाम करते हैं, माता जी की वंदना करते हैं। फिर उसके बाद सरयू माता जी में दिव्य डुबकी लगाते हैं। इसका आनंद एक अलग ही है। यही तो हमारे सनातन धर्म की संस्कृति है। उसके बाद स्नान पूर्ण करते हैं। स्नान पूर्ण करके भगवान जी के स्नान के लिए जल लेते हैं। तो सबसे पहले भगवान विष्णु जी को स्नान करवाते हैं, उसके बाद भगवान भोलेनाथ जी को स्नान करवाते हैं। फिर उसके बाद भगवान जी की कृपा से भक्ति साधना पूर्ण करके जब अपनी आंखें खोलते हैं तो इसी दिव्य दृश्य के दर्शन होते हैं। फिर उसके बाद कुटिया की ओर निकल जाते हैं। फिर वही रास्ता, तो चारों तरफ हरियाली है। हरियाली का आनंद लेते हुए कुटिया की ओर बढ़ते रहते हैं। तो कुटिया में पहुंचकर सबसे पहले प्राणायाम के आरंभ में वज्रासन में बैठ जाते हैं। फिर उसके बाद अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास करते हैं। इसके बाद वीरासन में बैठ जाते हैं। वीरासन जो हमारे वीर की रक्षा करने में बहुत अधिक मदद करता है। फिर उसके बाद ज्ञान मुद्रा का अभ्यास करते हैं।
फिर इसके बाद कपालभाति प्राणायाम करते हैं। सभी प्राणायाम पद्मासन में ही करते हैं। फिर उसके बाद भ्रामरी प्राणायाम करते हैं। फिर इसके बाद शून्य मुद्रा का अभ्यास करते हैं और प्राणायाम के अंत में अभय मुद्रा का अभ्यास करके आज का प्राणायाम यहीं समाप्त करते हैं। प्राणायाम के बाद व्यायाम के पहले थोड़ा अपने शरीर को ढीला करते हैं, क्योंकि इसके बाद थोड़ा अधिक से अधिक व्यायाम करना होता है। तो यदि हम अपने शरीर को ढीला नहीं करेंगे और अचानक से व्यायाम करने लग जाएंगे तो हमारे मांसपेशियों में खिंचाव आ सकता है, जोड़ों में दर्द आ सकता है। तो इसलिए पहले अपने शरीर को थोड़ा ढीला कर लें, स्ट्रेच कर लें, जिससे हमारी शरीर पूरी तरह से तैयार हो जाए व्यायाम करने के लिए। तो देखिए, आप लोग यही सोचते होंगे कि किस प्रकार से हम सुबह में जल्दी उठें। तो देखिए, सुबह में जल्दी उठने के लिए हमें बार-बार अभ्यास करने होंगे। यदि आप अचानक से सोचेंगे कि हम जो है अचानक से ही ढाई बजे तीन बजे उठने लग जाएं, तो ऐसा नहीं होगा। आपको धीरे-धीरे अपनी समय की अवधि कम करनी पड़ेगी। पहले आप जो है चार बजे उठें, साढ़े चार बजे उठें। यदि आप ये भी ना कर पाएँ तो आप सूर्य उदय के पहले उठने का प्रयत्न करें, फिर आप धीरे-धीरे समय की अवधि कम करें। तो चक्रासन में कुछ सपाट लगाकर व्यायाम की ओर बढ़ जाते हैं। तो व्यायाम की शुरुआत हर दिन की तरह साधारण सपाट से करते हैं और जितने भी सपाट है सभी सपाट कम से कम तीन सेट में लगाने होते हैं। फिर उसके बाद थोड़ा सा आराम करते हैं। आराम करने के बाद साँसें भरते हैं। साँसें भरकर एक सांस में जितना हो सकता है यह कुंभक सपाट का अभ्यास करते हैं। इसके बाद स्कैपुला पुशअप का अभ्यास करते हैं। आराम से ऊपर जाते हैं, फिर उसके बाद आराम से नीचे आते हैं, फिर अपने शरीर को पूरा ऊपर स्ट्रेच करते हैं। इस प्रकार से इस सपाट का अभ्यास करते हैं। उसके बाद हर सपाट के बाद थोड़ा-थोड़ा आराम करते हैं। फिर उसके बाद अपना हिंदू सपाट लगाते हैं। हिंदू सपाट पूर्ण करके थोड़ा सा फिर आराम करते हैं। फिर उसके बाद वही हर दिन की तरह अपना मेढक सपाट, मेढक सपाट का अभ्यास करते हैं। फिर उसके बाद अपने शरीर को आज बिना पीढ़े का ही बैलेंस करने का प्रयत्न करते हैं। फिर उसके बाद पीढ़ा के साथ में बैलेंस करते हैं।
बैलेंस करने से हमारे शरीर की एक स्थिरता बनी रहती है। फिर उसके बाद डायमंड शेप बनाते हैं और अपने शरीर को पूरा स्ट्रेच करते हैं और इस पे जितना हो सकता है उतना सपाट लगाते हैं। तो कम से कम एक बार में इस प्रकार से बीस सपाट लगाते हैं। फिर उसके बाद एक हाथ पर इसी सपाट का अभ्यास करते हैं। इस सपाट के अभ्यास करने से हमारी जो शरीर है, हमारी जो कमर है, वो बहुत मजबूत हो जाती है। फिर उसके बाद डायमंड शेप बनाते हैं और इसी शेप पर हिंदू सपाट का अभ्यास करते हैं। फिर थोड़ा सा आराम करते हैं। आराम करने के बाद डायमंड शेप बनाते हैं। डायमंड शेप बनाकर इस पाइक सपाट का इस पे अभ्यास करते हैं, जिससे हमारा कंधा बहुत मजबूत होता है। फिर उसके बाद मुष्टि का सपाट, इस सपाट का हर दिन अभ्यास करना होता है। तो इसमें कुछ ऐसे सपाट है जो आप देख ही रहे हैं, इसका अभ्यास हर दिन करना होता है। मुष्टि का सपाट पूर्ण करके फिर उसके बाद फिंगर पुशअप लगाते हैं, जिससे हमारी जो उंगलियां होती हैं वो मजबूत होती हैं और हमारे उंगलियों के जो हमारे पोर होते हैं वहाँ पे एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, जिससे हमारी शरीर स्वस्थ रहती है। उसके बाद थोड़ा रेस्ट करते हैं। फिर उसके बाद पावर पुशअप, जिसमें क्लैपिंग पुशअप से शुरुआत करते हैं। फिर उसके बाद इस सपाट को लगाते हैं। इस सपाट को लगा के पूर्ण करते हैं। फिर इसके बाद पैर के लिए व्यायाम करते हैं। पैर के लिए यही अपना जो देसी दंड है, इसका अभ्यास करते हैं। फिर उसके बाद जब पूरी शरीर थक जाती है, उसके बाद कम से कम सौ से अधिक दंड लगाते हैं। दंड लगाकर पूर्ण करते हैं। फिर उसके बाद थोड़ा सा आराम करते हैं, क्योंकि शरीर थोड़ी थक जाती है। फिर इसके बाद श्री हनुमान जी दंड का अभ्यास करते हैं। श्री हनुमान जी दंड लगाकर फिर उसके बाद हैंड स्टैंड पुशअप लगाते हैं। इसका हर दिन अभ्यास करते हैं। यह सपाट पूर्ण करके आगे बढ़कर पुलअप्स लगाते हैं। पुलअप्स लगा के पूर्ण करते हैं। उसके बाद एक हाथ पर सपाट लगाते हैं, पहले बाएं हाथ से, फिर उसके बाद दाहिने हाथ से। तो आज का जो व्यायाम है इसी सपाट के साथ समाप्त करते हैं। तो चलिए आप लोग मेरे साथ मिलकर बोलिए, सियावर रामचंद्र की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।